राहूल गांधी कहते हैं कि मुद्दों से भटक जाती है बीजेपी हिंदू मुसल्मान कर रहे हैं क्योंकि हार रहे हैं विकास पर बात हुई दो फेज में डर लगा तो मुसल्मान परा देश का मुद्दा तो ही न हिंदू मुसल्मान, अब हमारा देश में जो देश का विभाजनी हिंदू मुसल्मान मसला पर हुआ है, वो देश में हिंदू मुसल्मान क्या मुद्दा नहीं है, राहूल को लगता है कि लाब जहाद मुद्दा नहीं है, राहूल को लगता है के लिए मुड़ा है लेकिन हम जब बोलता हूं मुसलमान में भी कास सेंसस करो तो वो मुड़ा नहीं है तो डेस में मुड़ा क्या है उसके लिए भी राहुल से पर्मिशन लेना परेगा कॉंगरेस में ऐसा क्या है जो आपको लगता है कि वह भी क्या जमीन से दूर होती चली जा रही है या उनको नुकसान हो रहा है क्योंकि वह कह रहे हैं कि हम इस बार सरकार बना लेंगे कॉंग्रेस में राहूल ही है उसके लिए जमीन में कॉंग्रेस नहीं है जब तक राहूल रहेगा तब तक कॉंग्रेस जमीन पर कैसे आएगा वो तो घुमते रहता है कभी सेस खिलाता है कभी टेक्टर में सला जाता है कभी फ्लाइट में कभी हवा में कभी आकास में तो राह पुल को पहले जमीन आने परेगा ना प्रियंका गांधी चुनाव नहीं लड़ रही हैं कह रहा है कि इसके पीछे बहुत बड़ी स्ट्राटिजी है कॉंग्रेस की देखो सुनाव लड़ना साहिए अगर आप पंसायट का सुनाव भी नहीं लड़ेगा जिला परिश्ट का भ एक बड़ जीत लो तो अच्छा लगता है आप पार्लेमेंट में नहीं है पूरा पर्लेमेंटरी सिस्टेम का बारे में बात सुरू कर देते हो एक बार चलो जीत लो तो अब एकाउंटेबिलिटी आज आते है ने अभी तूब यह लुग क्या है यह लुग विडाउट एक अब फायर करते रहता है किसले जानते मेरा को अकाउंट इंगी नहीं कुछ भी होगा भुलेगा तो छरगे प्रिसिदेंड हम तो कुछ नहीं हूं मैं रहूल गांधी पर पूछना चाहूंगी राय बेरली से लड़ेंगे अमेठी से नहीं लड़ेंगे राहुल ने थोड़ा बुद्धी मत्टा का काम किया कि आमेठी से लाखों में हर जाता था साय राइबरिली में हजार से हरोंगा तो थोड़ा सा उनने बुद्धी मत्टा से काम किया है उसको तो साधुबादी देना है आपको हमेशा उनके बुद्धी से क्या इतराज रहता ह था जाना तो सित में था फैमिली का सीत या तो प्रियंका को जाना था या रहुल को जाना था एक दम दोनों तो अब खाली नहीं चोड़ सकता है एक में जाना था तो उन्होंने जो थोड़ा सा शेफ लगा उसमें सला गिया बीजेपी कॉंग्रस कह रही है कि बीजेपी डर गई है क्योंकि राहूल गांधी मैदान में उतर गए है प्रियंका गांधी की अभी समय आना बाकी है ने बीजे पी तो हमेशा राहूल से दरता है बीजे पी तो राहूल से दरता है राहूल बूलता है दरो मत तो इसलिए आसकाल हमने भी सीख लिया कि दरना नहीं है ने तो हम दरते थे राहूल से भाई अतना भयंकर नेता है आप केंपेन आएगा तो सारे सित आप जीत लेगा आपका सामने कुन खरा हो सकता है हम लोग तो पहले डरते थे लेकिन बाद में राहूल नहीं हमें सिखा दिया कि दरो मत मैं अतना बड़ा बेक्टी नहीं हूँ आप मुझसे मत दरो तो इसलिए आसकाल हम लोग दरता नहीं हूँ विजपी ने बहुत सारी बातें किए कि जमू कश्मीर में आतंकबात कम हुआ है लेकिन हाली में फिर इक बार एर फोर्स पर हमला हुआ सवाल खड़े हो जाते है ना दादर जो मुह कशमीर में अतंगबात कम हुआ बोला हैmbre खतंद हुआ है तो इह नहीं बोला है 370 पाद statistics और जमीनी हालत यह बोलता है कि अतंगबात कम हुआ है आसाम से भी कोई टूरिस गिआ हैं घुम द आया है पहले तो आहलत नहीं ठा तो सुधार हुआ है लेकिन संपुन सुधार हुआ है वो तो दावा किसी का नहीं है क्या बात सच है कि राजपूत वोट नाराज हो रहे हैं जगा जगा पर या टुकडियों में नाराजगी हो रही है इसलिए समहालने की कोशिश कर रही है रासपूत कोन है धमी जी तो रासपूत है जोगी जी तो रासपूत ही है तो बीजेपी में रासपूत और बीजेपी उसमें क्वेशन मार्क कहा आता है कोई एक इकाई में, कोई एक इलाका में कुछ specific problem हो सकता है राजनात सिंग जी तो रासपुद ही है तो ऐसे कोई प्रडेस में कोई लोगों का बयान हो गिया और उसका कारण आप सोसेगा रासपुद बीजेपीन में नहीं है ब्रामिन नहीं है, OBC नहीं है, ST नहीं है, SC नहीं है यह तो बहुत ही extreme interpretation हो जाते है असम ने मनमोहन सिंग को प्रधान मंतरी बनाया कई बार लेकिन अब अगर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को देखते हैं तो अंतर क्या देखते हैं और आपको क्या अंतर सीखा क्या है देखे, मनमोहन सिंग अभी राजनीटी में नहीं है और रिट्रियामेन का मूद में है या रिट्रियामेन हो शुका है तो मैं उनका संबन इस सुनाव में नहीं लाना साता हूँ मोधी जी को एक बात मोधी बना देता है भाई हम भारत के लिए लगा हमारा कुछ भी आगे कुछ भी नहीं है, देज ही मेरा सब कुछ है, और मैं समर्पिद हूँ, हम किसी में ओ टाकत नहीं है, देज के लिए सब प्रतिसत समर्पिद रहने का। पाकिस्तान के मंत्री ने कॉंग्रेस की और राहूल गांधी की प्रशंसा की है, कुछ कहेंगे? मैंने देखा हूँ, राहूल जी को अगली सुनाओ, पाकिस्तान से लढ़ना सही हे, जीतेगा, अच्छा भोच से जीतेगा, ऐसे तो, हाफ मुस्लिम लिग का सपोर्ट से तो उस सुनाओ जीतते ही, जिन्ना का जो ओरिजिनल पार्टी था, उनका सपोर्ट से ही उस सुनाओ ज भोत से जिते हो सकता है पाकिस्तान में जो political instability हो रहा है उसमें राहुल जी कुछ ठीक भी कर सकता है बहुत बढ़ा scientist है oh राहुल जी scientist है बहुत बढ़ा political scientist है sales player भी है अब यह बताए है इस बार आपको कितनी seat का भरोसा है 400 पार का सपना साकार होता लग रहे हैं देखिए 601 हीं मिल के हम लोग सार्ष का सार्ष का लक्स तक टेजी से आगे बार ति दिल्चस्थ भोगा मुकाबला देखना कि आखिर कार कितनी सीटें आती हैं एंडीय की ऐस मैं असम में तयारी इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं असम के मुख्यमंत्री हेमान विश्व सर्मा जी चाड़क के कहा जाता आपको पूरवत्तर भारत का कितनी सीट लाएंगे इस वर्दादा अशुष मिलाकर सोधा सीट और हमारा प्रयाज के लिए ऐस सबात करते हैं अब मियाँ का वोट नहीं चाहिए आज बात पर तिक होएं तो फिर जीतेंगे कैसा देखे अ और हम हमारा कोई principles है वो principle में हम पहले भी ख़रा था आज भी ख़रा है हम मिया मुसल्मान समास को यही बोलता हूं कि आपका भूद हमें सही है लेकिन आप भी बोलिए कि बाल बिबा को हम बन करेगा आप भी बोलिए कि हम polygamy में विश्वास नहीं ही रखेगा अगर कोई लोग मेरा बात मानते हैं कि हमारा बाल बिबा नहीं होगा पॉलिगमी नहीं होगा तब ठीक है तब हमें भी बहुत साहिए और हमको भी उनको मदद करना साहिए बीजा स्वियादव कह रहे हैं कि जब प्रधान मंतिय, राष्ट्रपति, सिना, अध्यक्र सब हिंद को खत्रे में बताकर बीजेपी ऐसा नारेटिव क्यों सेट करती है डराती है हिंदु को दरने का बहुत सारे सीज है असाम में बेंगल में केरला में जम्मु कस्मी में हम लोग अपना पॉलिटिकेल स्पेस हर दिन खो रहा हूं इवन बिहार में भी अगर आप एक इलाका को देखे धीरे धीरे बिहार में भी ओ जो प्रॉसेज है ओ स्टार्ड हो शुका है सो टेजस्री जो सिंप्लिफिकेशन का फॉर्मुला का बारे में बात करता है पॉलिटिक्स और हमारा देश एटना सिंपल नहीं है हमारा देश में मुसल्मान भी रास्ट्रपती हुआ है ऐसा नहीं है कि देश में कोई कानून बना हुआ है कि हमारा देश में हमेशा के लिए हिंदू ही प्रधान मंत्री बनेगा हिंदू ही रास्ट्रपती बनेगा तो आपने भी कहा था कि अगर आने वाले दिनों में चीज़ें ठीक नहीं हुई तो हो सकता है 2040 तक असाम का मुख्यमंत्री कोई मुसल्मान हो क्या धर्म क्या अधारिती राजनीती होगी दर्म आप एक बात बताईए आप कोई भी मुसल्मान पुलिंग वोट में जाईए वोट क्या सब पार्टी को मिलते है लेकिन आप एक हिंडू पुलिंग वोट में आईए हर पार्टी को वोट मिलते है यह जो सेकुलरिजिम है बाई पार्टीशन जो एप्रोसेज है यह डेमोक्रेसी का एक इठोज है हिंदू तो वो डेमोक्रेसी मानते है लेकिन मुसल्मान का क्या मा और बहन भोद दे सकता है जमात में पहले निन्नाई नहीं होता है किसको भोद देना है अगर जमात में निन्नाई नहीं होते थे तब तो भोध हर पार्टी को मिलते थे लेकिन निन्नाए कोई करता है आप खाली भोध देने जाते है ये क्या डेमोक्रिसी है